तो फ्रेंड्स, budgies parrot गर्मी के मौसम में ब्रीड करते हैं या नहीं करते हैं, और budgies parrot का ब्रीडिंग सीज़न किस टाइम से किस टाइम तक चलता है, कब उनका जो है पीक टाइम होता है ब्रीडिंग करने का, और किस टाइम पर उनसे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए या ब्रीड नहीं करते हैं budgies parrot, तो ये सभी बातें आज की वीडियो में आपसे डिटेल में शेयर करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। और जो भाई चैनल से नए जुड़े हैं तो बजरी तोतों से रिलेटेड सभी तरह की वीडियोस हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं, तो प्लीज़ भाई हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए फ्रेंड्स, budgies parrot जो हैं ये नॉर्मली इनका ब्रीडिंग सीज़न जो है कोई इनका टाइम नहीं है, पूरे साल भर ये ब्रीड करते हैं। लेकिन इनका पीक टाइम जो होता है, सबसे अच्छी जो ब्रीडिंग का इनका टाइम होता है दोस्तों, वो होता है विंटर के सीज़न में, जो अगस्त से स्टार्ट होता है और लगभग मार्च तक इनका ज़बरदस्त ब्रीडिंग सीज़न जो होता है अच्छा वो चलता है। लेकिन budgies parrot से आप किसी भी टाइम पर ब्रीड लेना चाहते हैं तो वो कर देते हैं ब्रीड, ऐसी कोई बात नहीं है कि ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो bajri tote ब्रीड नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं, कर देते हैं। लेकिन सिर्फ आपको कुछ बातों का ख्याल रखना होता है। कुछ बातें अगर आप उनके टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं, वेंटिलेशन की प्रॉब्लम को हल कर सकते हैं, गर्मी ज़्यादा नहीं लगने दे सकते हैं अपने बर्ड को, तो आप गर्मी के टाइम में भी बिल्कुल ब्रीड ले सकते हैं। इनका कोई ऐसा नहीं है कि कोई सर्दी में ही ये ब्रीड करेंगे या गर्मी में या बरसात में, पूरे साल भर वह budgies parrot ब्रीड करते हैं। लेकिन हम लोग जो है अपने budgies parrot से अगस्त से मार्च तक, अप्रैल तक ब्रीड लेते हैं। उसके बाद तीन चार महीने का उनको रेस्ट देते हैं, क्योंकि गर्मी ज़्यादा होती है। ज़्यादा गर्मी में ब्रीड लेने से birds की हेल्थ ख़राब होती है, बच्चे वगैरह मरने लगते हैं। तो अब बात ये होती है कि आपको इस गर्मी के सीज़न में अपने बर्ड से ब्रीड क्यों चाहिए। देखिए, अगर आपने ब्रीड वगैरह पहले ले चुके हैं तो भाई बिल्कुल भी इस गर्मी के टाइम में ब्रीड ना लें, बिल्कुल स्टॉप कर दें ब्रीडिंग को, वेट करें अगस्त के महीने का और मौसम ठंडा होने दें, बरसातें होने दें, उसके बाद ही आप ब्रीड लेने के बारे में सोचें। लेकिन भाई अगर आपके यहाँ पर कभी भी ब्रीड नहीं हुई है, आप ये चाहते हैं कि यार ये गर्मी का मौसम में मैं जो है टेम्परेचर वगैरह मेंटेन कर सकता हूँ, अपने यहाँ पर मेरे यहाँ इतनी गर्मी नहीं है, तो क्या इस टाइम मैं ब्रीड ले सकता हूँ, तो कुछ आपको सावधानी बरतनी होंगी। जैसे कि आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि अगर आप ऐसे टाइम पर गर्मी में ब्रीड लेना चाहते हैं तो मटकियों के ढक्कन बिल्कुल भी ना लगाएं। देखिए, मटकियों के ढक्कन लगे रहेंगे तो मटकियों के अंदर बहुत ज़्यादा सफोकेशन होता है, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, तो फीमेल जब अंदर बैठेगी तो उसको गर्मी लगेगी, उसकी हेल्थ ख़राब हो सकती है, अंडे ख़राब हो सकते हैं और चिक्स जो निकलेंगे वो भी मर सकते हैं। तो आप मटकियों के ढक्कन ना लगाएं।
और दोस्तों वेंटिलेशन का ख्याल रखें। देखिए वेंटिलेशन प्रॉपर होता है तो जो कॉलोनी या केज होता है उसके अंदर जो है इतनी गर्मी नहीं रहती है, थोड़ी गर्मी कम हो जाती है। क्रॉस वेंटिलेशन होने से कि एक जगह से हवा आती है दूसरी जगह से निकल जाती है, तो थोड़ा सा टेम्परेचर कम रहता है, तो उससे फ़ायदा मिलता है birds को। तो वेंटिलेशन का ख्याल रखें। और दोस्तों 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर में बिल्कुल भी ब्रीड ना लें। आप अगर ब्रीड लेना ही चाह रहे हैं तो कूलर वगैरह का इंतज़ाम करें, उससे अपने केज और कॉलोनी जहाँ पे भी आपका रखा हुआ है उस जगह के टेम्परेचर को कम करें, 30 डिग्री से ऊपर ना जाने दें, तभी आप ब्रीड लेने के बारे में सोचें। birds को ठंडी चीज़ें खिलाएं, हरा धनिया पुदीना खिलाएं उनको, दोस्तों तरबूज खिलाएं और पानी वगैरह लगातार चेंज करते रहें, मिट्टी के बर्तन में पानी दें, तो ये सब चीज़ें करें दोस्तों। आप अगर चाहते हैं आप के गर्मी के मौसम में भी आप कुछ ब्रीड लेना चाहते हैं, आपके यहाँ ब्रीड नहीं हुई है, आपको लगता है कि हाँ यार birds वगैरह मेरे अभी इस टाइम कर सकते हैं ब्रीड, बाद में हो सकता है ये डिस्टर्ब हो जाएं तो अभी ले लूँ मैं ब्रीड, तो उसके लिए आपको करना यही होगा दोस्तों, टेम्परेचर को मेंटेन करना होगा। ज़्यादा गर्मी के अंदर ब्रीड लेना बहुत नुकसानदायक होता है birds के लिए, वेट करना ही होता है। और आपके यहाँ पहले ब्रीड हो चुकी है तो भाई ऐसा ना करें, फिर इंतज़ार करें आप, अभी ब्रीड ना लें। और अगर आपके यहाँ ब्रीड नहीं हुई है, इसी टाइम आपको लग रहा है कि हाँ यार पेयर वगैरह लग गए हैं, ब्रीड हो सकती है, तो भाई टेम्परेचर मेंटेन करें, वेंटिलेशन का ख्याल रखें, मटकी वगैरह के ढक्कन को उतार कर रखें, ठंडी तासीर की चीज़ें खिलाएं, तो गर्मी के मौसम में भी आप ब्रीड ले सकते हैं। तो नॉर्मली budgies parrot जो हैं पूरे साल भर ब्रीड करते हैं, कोई इनका ये नहीं है कि वो सर्दियों में ही खाली ब्रीड करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगती है तो कर लीजिएगा लाइक। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Okay, good bye.